हेलो गाईस कैसे हैं अप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कैस की OPPO A58 फोन में आप लोग हाइड की उए एपस को कैसे आप लोग अन हाइड कर सकते हो मतलब निकाल सकते हो अगर आपके पास एक Oppo A58 phone है और इस phone में जो है आप लोगों को hide हुए apps को बाहर निकलना है गैस तो कैसे आप लोग hide के apps को बाहर निकल सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई वीडियो को स्टार्ट करते हैं हाईट किये हुए एप्स को फिर से बाहर निकालने के लिए आपको सबसे पहले जो है आपने इस फॉन के सेटिंस में जाना है सेटिंस में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रूल डाउन करना है थोड़ा नीचे स्क्रोल डाउन करते ही आप लोगों को यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा गाइस privacy का ठीके गाइस देख सकते है privacy का option तो इस privacy के option पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद देख सकते यहाँ पर और एक privacy का option होगा तो इस privacy का option पे भी क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते गाइस एक option होगा hide apps का तो इस hide apps के option पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आप लोगों का privacy password है उस privacy password को डाल देंगे डालने के बाद यहाँ पर देख सकते hidden का option देखने को मिलेगा guys तो इस hidden के option पे click करेंगे click करने के बाद जो भी application hide होगा वो सब application यहाँ पर show हो जाएगा unhide करने के लिए simply application को यहाँ पर से आप लोग off कर दीजिए और यह option off होते ही आपका जो यह application है वो unhide हो जाएगा देख सकते ही off हो गया है अभी अगर हम भेख जाएंगे और यहाँ पर चेक करेंगे तो देख सकते ही application यहाँ पर show हो गया है ठीए guys तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने oppo A58 phone में आप लोग हाइट किये हुए application को बाहर निकाल सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों को यह वीडियो अगर वीडियो पसान आये हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई